जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 अगस्त 2021 के धनु राशिफल के बारे में और जानेंगे धनु राशि से संबंधित लोगों के ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा और इन परिवर्तन से आपके दैनिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 30 अगस्त 2021 कृष्ण पक्ष का सोमवार का दिन होगा। अष्टमी तिथि अगले दिन सुबह दो बजकर दो मिनट तक रहेगी, फिर नौमी तिथि शुरू हो जाएगी। वैघात योग सुबह सात बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा, इसके बाद हर्षण योग शुरू हो जाएगा। कृतिका नक्षत्र सुबह छः बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा, फिर रोहिणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव सिंह राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव वृषभ राशि में विराजमान होंगे। आज का राहुकाल का समय सुबह सात बजकर तैंतीस मिनट से सुबह नौ बजकर नौ मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप अपने शुभ अथवा मांगलिक कार्य की शुरुआत ना करें। और आज का अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप अपने शुभ अथवा मांगलिक कार्य कर सकते हैं, जो कि आपको अच्छा परिणाम देने वाले होंगे। दोस्तों, 30 अगस्त का दिन आपके लिए खास रहने वाला है। इस दिन जन्माष्टमी का व्रत, जो कि भगवान कृष्ण को समर्पित है, रखा जाएगा और सर्वर्थसिद्धि योग होगा। और इस बार जन्माष्टमी पर रोहिणी नक्षत्र होगा और चंद्रमा वृषभ राशि में होगा और यह त्यौहार सर्वर्थसिद्धि योग में मनेगा। ये सभी योग पूजा पाठ के हिसाब से किसी बड़े काम की शुरुआत करने के लिए अच्छे माने जाते हैं। इन योगों में शुरू किए गए कार्य जल्दी सफलता प्राप्त करते हैं। द्वापर युग में जब भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, तब भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र और बुधवार था। साथ ही उस दिन चंद्रमा वृषभ राशि में स्थित था और ये संयोग इस साल भी बन रहा है। तो ये जो दिन होगा 30 अगस्त का, आपके लिए बेहतरीन होगा। ऑफिस में आपकी काम की तारीफ होगी, इससे आपका मन भी खुश होगा और परिवार में सबके साथ बेहतर संबंध बनेंगे। कलात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। किसी नए प्रोजेक्ट के संबंध में मित्रों की सलाह आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर होंगे, धार्मिक स्थल पर जाने के योग बनेंगे और परिवार के साथ समय व्यतीत करेंगे, जिससे परिवार के लोग खुश नजर आएंगे। इस दौरान आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। प्रेम संबंध को आगे ले जाने के बारे में सोचेंगे। शादीशुदा जीवन में साथी का व्यवहार खुशी देगा और अविवाहित लोग अगर शादी की योजना बना रहे हैं तो ठीक से विचार कर लें, उन्हें भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। तो व्यापार व्यवसाय में अच्छी वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सावधान रहना होगा।
और इस दौरान भगवान गणेश जी को मेवे का भोग लगाएं तो आपसे खुश होंगे और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।